नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये भारत के लिए बहुत ही बुरी खबर आ रही है तुर्की से। दरअसल खबर यह है कि तुर्की ने एक पांचवी पीढ़ी के एक लड़ाकू विमान को सफल उसका एक परीक्षण कर लिया है, सफल एक उड़ान दर्ज कराई है ये बुधवार के दिन, यानी कि कल के दिन। दरअसल उत्तरी अंकारा के एयरबेस से तुर्की की सेना ने, तुर्की के वैज्ञानिकों ने एक लड़ाकू विमान की उड़ान भरी, जो एक सफल लैंडिंग भी करवाई उसकी। तो ये जो किया है, ये जो लड़ाकू विमान है, ये एक 5Generation का लड़ाकू विमान है। तो कहीं ना कहीं ये दोस्तों भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा बुरी खबर है। बुरी खबर कैसे, आइए पूरा विस्तार से समझाता हूँ कि पूरी कहानी है क्या। दरअसल दोस्तों, तुर्की ने सन 2016 में अपने एक 5Generation लड़ाकू विमान बनाने का फैसला किया। उसके लिए उसने एक ब्रिटेन की कंपनी है बी ए ई, बी ए ई के साथ एक समझौता किया 125 मिलियन डॉलर का। दोनों ने मिलकर इस पर काम किया, जो कि 2016 से लेकर 2024 में कंप्लीट हो गया है। अब उसकी सफल उड़ान भी हो गई है। अब इसके प्रोडक्शन पे ये आगे काम करेंगे। ये जो 5Generation का है, ये भारत के लिए समस्या की चीज़ है। 5Generation दरअसल दोस्तों ये है, इसमें स्टेल्थ तकनीक लगी हुई है। यानी कि स्टेल्थ टेक्निक का मतलब ये होता है कि वो तकनीकी जो किसी भी रडार की पकड़ में नहीं आती है चीज़, मतलब ऊपर से आपके निकल जाएगा ये लड़ाकू विमान और आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये आ गया है। तो ये होती स्टेल्थ तकनीक, और जो भारत के पास अभी है नहीं। भारत के पास कोई भी 5Generation लड़ाकू विमान नहीं है जो हमने कुछ ऐसा कुछ कर सके। भारत के पास जो लड़ाकू विमान सबसे अच्छा है भी वो राफेल के नाम से है, वो भी 5Generation का नहीं है, उस भी वो भी आप 4.5 जनरेशन आप बोल सकते हैं उसको, 5Generation नहीं है। हालाँकि ये जो तुर्की ने बनाया है 5Generation, इसमें जो इंजन लगा हुआ है ये एक कंपनी है लॉकहीड मार्टिन, जो अमेरिका की कंपनी है। उसने जो फाइटर जेट एफ सिक्सटीन बना रखा है, उसमें जो इंजन लगाया हुआ है वही इंजन इस वाले फाइटर जेट में लगा हुआ है जो 5Generation का है। और तुर्की ने इस फाइटर जेट का नाम रखा है कान, के डबल ए एन, कान। भारत के लिए समस्या दोस्तों ये है कि तुर्की भारत का दुश्मन देश है। ऑफिशियली तो नहीं, लेकिन उसने कई बार ऐसी चीज़ें करी हैं जो भारत के लिए कतई अच्छी चीज़ नहीं है। वो पाकिस्तान के सपोर्ट में खुल के खड़ा होता है और भारत के विरोध में भी बयान वो खुल कर देता है, तो कहीं ना कहीं वो हमारे तो खिलाफ है। अब पाकिस्तान को वो ये बिल्कुल देगा, बेचेगा, जो पाकिस्तान इस लड़ाकू विमान को भारत के खिलाफ यूज करेगा। हमारे लिए समस्या ये है कि हमारे पास है नहीं। पाकिस्तान को ये अगर मिल गया तो कहीं ना कहीं उसको एक अपर हैंड मिल जाएगा हमारे अगेंस्ट में। पाकिस्तान की जो वायुसेना है उसकी ताकत बढ़ जाएगी, उसको एक नया एज मिल जाएगा भारत की सेना के ऊपर, एयरफोर्स के ऊपर। तो भारत को भी इसका तोड़ निकालने के लिए कुछ ना कुछ तो करना होगा। या तो हम अपना कोई बनाएँ, डेवलप करें, या हम कहीं से बाहर से इस चीज़ को ख़रीदें।
कि हम 5Generation का कोई हमारा फाइटर जेट हमारे पास हो, ताकि हम उस जो एज मिल रही है पाकिस्तान को उसको हम कहीं ना कहीं काउंटर कर पाएँ, उसे हम कहीं ना कहीं रोक पाएँ, ताकि हम अपनी सुरक्षा को और मजबूती दे सकें, हमारी जो वायुसेना है और सशक्त हो जाए और मजबूती के साथ खड़ी हो सके। अब दोस्तों आप ये समझिए कि तुर्की के पास कोई बहुत ज़्यादा पैसे रुपए नहीं है, उसकी हालत बहुत ख़राब है, वहाँ महंगाई बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी अगर डिफेंस के सेक्टर में अगर दोस्तों बात करें तो डिफेंस के सेक्टर में तुर्की ने बहुत ही रिमार्केबल चीज़ें अचीव करी हैं। अब जैसे 5Generation का लड़ाकू विमान है, इसके अलावा अगर आप ड्रोन्स की बात करें तो तुर्की ने ड्रोन्स से ऐसी ऐसी चीज़ें करी हैं। अगर आप अजरबैजान की अगर लड़ाई देखें अर्मेनिया के साथ, जो अजरबैजान ने जीती है वो सिर्फ और सिर्फ तुर्की के ड्रोन की वजह से जीती है। अदरवाइज आर्मेनिया बहुत आगे था उस लड़ाई में जो युद्ध चल रहा था। अगर कहीं ना कहीं अजरबैजान ने जीता है और आर्मेनिया की लैंड को कब्जाया है, उसमें तुर्की के ड्रोन्स का बहुत बड़ा हाथ था। इसके साथ ही यूक्रेन ने भी उसके जो ड्रोन्स का यूज किया था रूस के अगेंस्ट, बहुत फ़ायदा मिला था, रूस की सेना पीछे हट गई थी उसने जब ये यूज़ किया था। उसके बाद ईरान ने जब रूस को अपने ड्रोन दिए तब रूस उसे काउंटर कर पाया, न तो पीछे था बहुत। दोस्तों इसलिए भारत के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भारत के पास ड्रोन्स भी नहीं है अच्छे और ना ही हमारे पास 5Generation का लड़ाकू विमान है। भारत को कहीं ना कहीं सीखना पड़ेगा, अपना मिलिट्री बजट बढ़ाना पड़ेगा डिफेंस के लिए, क्योंकि कहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सुरक्षा को लेकर के, क्योंकि हमारा दुश्मन अगर मजबूत होगा तो कहीं ना कहीं हमें भी अपने लिए मजबूती की चीज़ें देखनी पड़ेंगी। ओके दोस्तों, इससे रिलेटेड अगर कुछ और डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Okay, thank you.
दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।